नमस्ते मेरा नाम है वनाई शुराब सभीक हमारे चैनल पर दोस्तों स्वागत है वो पांच बड़ी वज़े से आज टीम इंडिया ने शांदार जीत हासिल की है जिम्मांबे को 10 विकेट चाहरा है पहली बड़ी वज़े टीम इंडिया को दीपक चाहर ने एक शांदार शु दूसरी के बाद वापसी कर रहे थे दूसरी बड़ी वज़े बीच के ओवर्स में आपके गेंडबाजों ने विकेट निकाला खास करके प्रसेद कृष्णा और अप्छर पटेल ने दूरु गेंडबाजों ने तिन-तिन विकेट हासिल किये और टीम इंडिया की जीत में अधा की, 189 रन पर जो है जिम्मामे की टीम सिमट गई, 190 रन का टारगेट टीम इंडिया को मिला था, तिसरी बड़ी वज़या कप्तानी बहुत अच्छी रही, केल राहूल से अक्सर उनकी का कप्तानी की आलशना होती है, लेकिन जिस तरीके से उन्होंने गेंडबाज को आज रोटेट किया, वो कमाल था देखना, और धीरे-धीरे वो मैच्यूरिटी आए कि उनकी कप्तानी में, लोग भले उनकी आलशना करते हो, आईपिल की कप्तानी देखके, या तीम इंडिया के लिए भी इस साल जब उन्होंने सौथ अफरिका में कप्तानी की थी, तो ज कम अनुववी खिलाडियों को, पांच भी बड़ी वजय, आपकी ओपनस ने कमाल का प्रदर्शन किया, खास करके शिखरदबन और शुम्मन गिल ने, दोनों ने 80 प्लस रंस बनाए, शुम्मन गिल ने 72 गेंदों में 82 रं की पारी खेली, और शिखरदबन ने 81 रं बनाए, और इस तरीके से जो टीम इंडिया को एक शादर जीत मिली, तो आज की जीत के जो पांच बड़े वजय है, वो मैंने आपको बता ही दिया, और पांच बड़े हीरोज में आप इन ही पांच भी खिलाडियों को रख लो, दीपक चाहर, शिखरदबन, शुमन गिल, अक्षर अगर आपको यह वीडियो पसंद आया, तो हमारी चैनल को लाइक, शेर, सब्सक्राइब बिलकुल कर लीजएगा, धन्यवाद